स्टांडर 12 में एकोनोमिक्स में लास्ट वीडियो में हमने हमारे मीनिंग ऑफ बाटर सिस्टम और उसके लिमिटेशन से देखे थी आज के इस वीडियो में हम मनी किसे करते हैं और ओरिजिन उसका डेवलोप्मेंट किस तरह से उसके बारे में करेंगे सो लेट्स केट स्टार सबसे पहले हम ओरिजिन एंड डेवलोप्मेंट ऑफ तो कॉंसेप्ट ऑफ मनी में देख लेते हैं उसमें एवेलिएशन ऑफ मनी तो मनी के जो एवेलिएशन वो कब हुई इन ओर तो सिंप्लिफाइड प्रोसेजर ऑफ एक्शेंज और इंट्रूस एउनिवर्सली इन इंडिया अब यहां पर मनी की एवेलिशन कब हुई तो कि हमें एक युनिवर्सली एक्सेप्टेट मीडियम जो है था कि जो हमें स्टोर वेल्यू समझा सके उसके फॉंक्शन्स वह समझा सके और हम इजीली जब भी हम प्रोड़क्ट कर पर्चेस कर रहें सेल कर दें त तो यहां पे हमारे इंडिया में क्या है था कि अगरे कुल्चर इसमेचर अचे वे शिरुंक्टर सेक ऐकोन्मी जो हमें पहरे इनिवें प्रेटा थे क्या है ऐटा है उता है कि अटिक आम्स्विच्टेट मारी एक्रिक्टर अनृट्प्ट्रेरी ने कोर्य प्र्द्ट्री यहीं जो इनकम होती ती वो हमारी अगरी कल सेक्टर के उपर ही डिपेंडिन होती ते इसलिए जब भी है कोई भी फार्मर थे वो लार्ज प्रोडक्शन करके और उसे रख देते थे और जो सफीशन्स टोक हमारे पास रखते हैं हमें जितने चरुत होती थे उसे हम रखते हैं तो स्टोप था उसे हम सेल कर देते हैं तो पहले के जमाने में अनिमल्स लाइक बॉफेलो, काउस, होर्स वे उस तु दे एक्शेंज वेल्यू फटा बनी एंट कि जब भी ट्रेट काना था तब जो है वो एक्शेंज वेल्यू के रूप में हम एनिमल्स का यूस करते हैं तो पहले के जमाने में क्या होता था कि हम जो अनिमल्स उस हम एक्शेंज परे आखा देट हैं एक डूसाने मेंगे अग्वाट था जो हम ना इनिमल्स का लेग वेल्यू करते हैं जैसे जैसे time spent होता है, but animals it's not a perfect or advisable medium of exchange. Therefore, because some reasons के कारण animals बीमार भी हो सकते हैं, वो die भी हो सकते हैं, पतले भी हो सकते हैं, उनका इतना development भी नहीं होता है. As a result, हम उन्हें proper जो है, वो हम उन्हें, as a medium of exchange, हम उन्हें उन्हें नहीं कर सकते हैं. At the one side of imp relation, the use of coins start. जैसे जैसे राजाओं का जमान आता गया, coins का use to have started, start होता गया, as a means, the trade and exchange of goods and services in the kingdom. The only limitation was that there was a limited society and reasons. अब यहां पर फिर राजाशाई के जमाने में हैं, जो coins start होने लगे, बट उनके एक limitation क्या थी हो, उनके पास कोई limited societies के, जो rich persons होते हैं, उनके पास ही यह coins होते हैं. अब यहां पर क्या होते हैं, जो नीट थी मनी के वो बढ़ती गएं, एज एज रिसल्ट हमने यहां पर क्या कहा है कि, मनी को एक acceptance के रूप में, सेंटर गवर्नमेंट ने एक accept के, कि मनी को हमने exchange of medium लिया कोट्सिंट सर्विस के लिया हमने एक accept के, मनी जो है वो success होती के पर उसकी limitation क्या थी, shortage of money, हमें जरूर नहीं कि हर बार हमारे पास मनी को store करके, और इस तरह कि यह जो limitation थी, उसे हमने banking system के थूर यह limitation को भी हमने दूर कर दिया, कि यह जो उसकी limitation थी, उसको भी हमने आपे दूर कर दिया, कि banking system के थूर, without any doubt or investigation, regardless of time and place, अब यहां पर money के हमारा medium of exchange, कि जिसके थूर हमें कोई भी doubt के बिना, कोई भी investigation के बिना और कोई भी time पर हम प्लेस पर हमें जो भी जुरूरत हो, उसे हम easily payment कर सकते हैं, well, Robertson define money as a what is accepted universally in exchange of goods and service, that means कि whenever we have to need, we need a goods and service, then universally accepted to have money, उसे हम easily exchange कर सकते हैं, for the purchasing or acquiring goods and service, thus it is that perform the function of money is called money, in order to understand, make it necessary to understand the function of money, मतलब कि अगर simple meaning में जेखने जाए कि जो money के functions करें, मतलब कि हमें जो भी जर्वत है, उस course को purchase करने के लिए, जो हम एक standard जो decide करते हैं, उस standard के according जो हम payment करते हैं, that is called the money, अब यहाँ पर money के जो functions हैं, वो functions कौन से कौन से होने चाहिए, वो भी हम देख लेते हैं, मतलब कि यहाँ पर money का function के हैं कि हम exchange को रूप में उसे हम use करते हैं, और जो भी double functions मतलब कि एक ही बार हम double calculation जो होती है, वो calculation उसे हम limitation को हम हटा के और हमारी जो exchange उसे हम easier बना देते हैं, क्योंकि अगर वो जो goods चाहिए, तो पर्टिस करने के लिए में क्या करते हूं, उसे money payment करते हैं, तो easily हम उसे वो जो हमारी needs से हम satisfied कर सकते हैं, अब यहाँ पर फार्मर अगर वो गूट सेल करते हैं, तो उसे money, पैसे मिलते हैं, और उसी पैसों का वो क्या करता है, कि अगर उसे cloths चाहिए, घी चाहिए, राइस चाहिए, तो उसका वो उसमें यूज़ करते हैं, that means कि वो उसकी ज़र्द है, उसे वो फुल्फिल करते हैं, उसके बाद सेकेंड पॉइंट है, हमें यहाँ पे, money as a store of value, another function of money is, money is a store of value, if a person produce goods and service in the exchange of other goods and service, but saving wealth for future needs of goods and wealth was difficult to become, the use of money is a means of exchange, यहाँ पे, second function किया है, money कि हम store of value करेंगे, अगर कोई परसन है जिसने गुड्स जो है, एक गुड्स के बदले दूसरा गुड्स पर्चेस किया है, या कोई फ्यूचर निट्स के लिए उसने उसे store करके रखा, तो उसे हम as a money के रूप में उसे use नहीं कर पाएंगे, animals was mortal and long time saving of values was not using them, कि जो भी हम animals से वो हमेशा lifetime जिन्दा रहेंगे, बट उनकी भी कभी ना कभी तो दैत होगे, इसलिए उसे हम long time तब store करके नहीं रख पाएंगे, this made money the most successful means of storage of value in the term of time, it is easy to have money as a store of the value, it become possible to get money in the exchange of crop and save money for the future needs to buy our goods, फिर इस ताइम पर अगर जब हमें पैसों के जर्वत हो तो हम money as a store of value कि जिसके थरू हम money को easily store कर सकते हैं, के बात का मारा थार्ट फंक्शन है, as a measure of value, money plays an important role as a medium of exchange, in barter exchange system, it was difficult to remember the exchange rate and value of each goods and service, for 20 kg is equal to how much cash is of right, equal to how much meter of goods, 7 equals to how much kilo of gear, while on the other hand, money makes easier allowing the value of different goods and services to be compared and assets against each other, money implies the price system, allowing the measure of price of each goods and service, which can be compared to each other, it also faster decision making and exchange, अब यहां पर जो बाता सिस्टेम में क्या होता था, कि हमें लोंग टाइम था, उससे हम याद नहीं रख सकते था, कि exchange value क्या है, अगर हमें 20 kg हम वीट टे रहे, तो उसके अगे से हमें कितना केजी राइस मिलेगा, कितना केजी हमें क्लोथ मिलेगा, कितना केजी हमें गी मिलेगा, तो यह सारी चीजें जो है, वो मेजर करना हमारे डिफिकल्ट हो जाता था, But on the other hand, अगर हमें money अगर हमारे पास है, तो easily हमें measure हम कर सकते हैं, कि हमें कौन से goods के लिए कितना पेमेट करना जरूरी है, और उसके तो हमें पता चलता है कि measure कि हमें कितनी easily हम एक दूसरे जो भी goods हो से हम compare कर सकते हैं, और हम decisions जो है, वो decisions easily ले सकते हैं और हमें जो exchange करना हम easily exchange कर सकते हैं, So, यह थे functions of money के, as a money हमें कौन से काम जो है, वो करते हैं, कि store करना, फिर उसकी values जो है, वो decide करना, उसकी needs जो है, वो satisfied करना, यह जो है, वो money के functions थे, अब हम, types of money देख लेते हैं, since the time of waterstorm, animals or precious stones were used as a mean of exchange and the store of value, thereafter, metal coin came into existence which were found by, followed by government regulates notes and currency coins, this was succeeded by banking system, credit card and e-banking system, the type of money are, commodity money, animals money, metal money, paper money, and plastic money, and banking money, that means, के पहले के जमाने में क्यों थे होता है, तक बाटर से स्था में हम animals का यूज़ करते हैं, यह प्रिशे स्टोंस चों होते हैं, कि डाइमर्स और वो साथ चीज़ है, उसे हम यूज़ करते हैं, अधे एक्सेंज ऑफ एक्सेंज ऑफ एक्सेंज चोड़ेयों फिर देरे देरे चीज़े टाइम स्पेंट होता गया, फिर हमने मेटल कोइन्स का यूज़ करने लगे और फिर उसे मेटल को फोलो करने के बाद गोपर में ने, प्राइब करन्सीज और नोट्स वो सारी चीज़े जो है वो फोलो की एंद धिरे दिरे फी ये सारी चीज़े सक्सेस्फुल हो गे तो बैंकिंग स्टों में क्राइड़ कादे ये बैंकिंग ये सारी चीज़े जो है इंप्लीमें होने लगी अब यहां पर टाइपस आफ मनी किशनक्टों में जो अल्सन्थं को जो किसे कहते हैं वो थारों इस आठकिंग में लेकzyka-प क्ों yhte कॉयंस इर्ट है और किसे ये मोगे बेंकिंक झाल